गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स बेटा चैप्टर नंबर दो हमने शुरू कर दिया आज से Macro Economics का, जिसका नाम है some basic concepts of Macro Economics. देखिए बेसिक कॉन्सेप्ट, जब जब तक सेकंड चैप्टर आप समझोगे नहीं तब तक आने वाले चैप्टर समझ में नहीं आएंगे, इसलिए इसको हम बेसिक चैप्टर भी बोलते हैं। हम पहला चैप्टर Macro Economics में इंट्रोडक्शन के, Macro Economics का इंट्रोडक्शन था और डिफरेंसेस थे, माइक्रो मैक्रो पैराडॉक्स था, माइक्रो मैक्रो डिफरेंस था, माइक्रो मैक्रो इंटरडिपेंडेंसी था, Macro Economics के स्कोप थे, सिग्निफिकेंस थे, ये चीजें पढ़ी। आप इस चैप्टर में सीखोगे बेसिक कॉन्सेप्ट क्या क्या है। गुड्स का क्लासिफिकेशन करेंगे दो तरीके से, फाइनल गुड्स और इंटरमीडिएट गुड्स में, कंजम्पशन गुड्स और कैपिटल गुड्स में। उसके बाद हम कॉन्सेप्ट ऑफ कंजम्पशन एक्सपेंडिचर पढ़ेंगे और उसके बाद कंपोनेंट ऑफ कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, फिर concept of component of investment, stock क्या होता है, फ्लो क्या होता है, दोनों में अंतर क्या है, दोनों कैसे रिलेटेड हैं। Four sector of the economy, अर्थव्यवस्था के चार क्षेत्र पढ़ेंगे, इंटर सेक्टर और फ्लो, रियल फ्लो और मनी फ्लो पढ़ेंगे और सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम, ये सारी चीजें पढ़ेंगे। अब बात आती है इस गुड्स क्या होती हैं। गुड्स टेंजिबल होती है नेचर में, जिनको हम टच कर सकते हैं उनको कहते हैं हम गुड्स, और सर्विसेज जो होती हैं वो इंटेंजिबल होती हैं इन, इन नेचर, ठीक है। और यहाँ पर मैं जो गुड्स का क्लासिफिकेशन करने जा रहा हूँ on the basis of consumption करने जा रहा हूँ, ठीक है, यानी एंड यूज के आधार पर। देखिए हम डे टू डे लाइफ में बहुत तरह के गुड्स एंड सर्विसेज परचेज करते रहते हैं, ठीक है। हम एज ए हाउस होल्ड, ठीक है ना, प्रोड्यूसर भी गुड्स सर्विस बनाते रहते हैं, वो भी खरीदते रहते हैं। और अब हमें ये पता होना चाहिए कि ये किस टाइप के गुड्स हैं, ठीक है। हाँ, गुड्स के क्लासिफिकेशन इसलिए करना है क्योंकि आगे जाके हमें एक नेशनल इनकम का एक टॉपिक भी पढ़ना है, एक चैप्टर भी पढ़ना है, जहां पर ये, ये जो गुड्स का जो क्लासिफिकेशन है मदद करेगा हमें। तो यही क्या कहते रहे, देखिए कहते हैं countless number of goods are produced and consumed in the economy, यानी अनगिनत वस्तुएं और सेवाएं, खासकर तो गुड्स के बारे में बता रहे हैं, यानी प्रोड्यूस हो रही हैं और कंज्यूम्ड हो रही हैं इकोनॉमी के अंदर, ठीक है, यानी हम उनको भोग करते हैं और उनका उत्पादन करते हैं। जैसे कि शूज एंड शर्ट है फॉर स्कूल चिल्ड्रन, जैसे कि शूज और शर्ट है स्कूल चिल्ड्रन, यानी बच्चों, बच्चे से बच्चे शूज खरीदते हैं, शर्ट खरीदते हैं। Machine and tools for farms and firms, खेतों में, फैक्ट्रीज में मशीनों की जरूरत पड़ती है, टूल्स की जरूरत पड़ती है। गन्स हैं, हथियार हैं, एम्यूनेशन है डिफेंस सर्विसेज के लिए, शिप्स एंड एयरप्लेन्स है टूरिस्ट के लिए, and so on, different different type की गुड्स एंड सर्विसेज हैं। यहाँ पर हम गुड्स को दो तरीके से कैटेगराइज करेंगे। नंबर एक है फाइनल गुड्स और दूसरा इंटरमीडिएट गुड्स, तीसरा कंजम्पशन गुड्स और कैपिटल गुड्स। तो देखिए क्लासिफिकेशन कर रखा है।
फाइनल गुड्स और इंटरमीडिएट गुड्स, इन दोनों का गहरा नाता है। और नंबर दो क्या आके चल रहा है, कंजम्पशन गुड्स और कैपिटल गुड्स, इन दोनों का गहरा नाता है। ठीक है, अब हम बारी बारी करके डिस्कस करते हैं कि फाइनल गुड्स क्या होती हैं, इंटरमीडिएट गुड्स क्या होती हैं, ठीक है, कंजम्पशन गुड्स क्या होती है, इन सब के बारे में डिस्कस करेंगे। आइए स्टार्ट करते हैं फाइनल गुड्स से। देखिए नाम से क्लियर हो रहा है फाइनल, यानी ये वो गुड्स ये वो गुड्स होती हैं जो कि बन चुकी हैं, यानी रेडी टू यूज होती हैं, इनके अंदर कोई वैल्यू एडिशन नहीं होती। ठीक है, यानी मैं कुछ भारी भारी वर्ड बोल तो समझाता हूँ। मतलब फाइनल गुड्स वो होती हैं जिनका उत्पादन हो चुका है और आप इनको यूज कर सकते हो। ठीक है, आप इनको यूज कर सकते हो, आप इनका कंजम्पशन कर सकते हो, उसे हम कहते हैं फाइनल गुड्स। जैसे कि चेयर है, चेयर बन चुकी है ना, हाँ सर बिल्कुल बन चुकी है, तो आप उसको यूज कर सकते हो, आप उसको यूज, उस पर बैठ सकते हो आप। ठीक है, तो चेयर एक फाइनल गुड्स कहलाएगी। ठीक है, उसी तरह चाय है, एक बात है, चाय जब आप पीते हो, ठीक है, तो चाय बन चुकी है तो ही तो पीते हो, कैसे पी लोगे कच्ची चाय को, नहीं पियोगे, तो वही बात है। फाइनल गुड्स वो होती हैं जो बन चुकी हैं, जिन्हें हमें यूज करना है। ठीक है, जैसे शूज हैं, शूज बन चुके हैं, आपको इनको यूज करना है, जूते बन चुके हैं, पहनना है सिर्फ, ठीक है ना, तो ये फाइनल गुड्स हैं। तो इस तरह से इकोनॉमी के अंदर आप डिफरेंट डिफरेंट टाइप की फाइनल गुड्स सर्विस परचेज करते हो। ठीक है, हम सभी परचेज करते हैं। तो यही क्या कहते हैं, फाइनल गुड्स क्या होते हैं, these are those goods which have crossed the boundary line of production and ready for use by their final use. बहुत जबरदस्त लाइन का क्या चल रहा है यहाँ पर, which have crossed the boundary line of production, यानी उत्पादन की सीमा रेखा को पार कर लिया इन्होंने और रेडी टू यूज होती है, रेडी फॉर यूज होती है बाय their final user, यानी जो इनके यूजर है ना वो इनको यूज करते हैं और ये बन चुकी हैं। अब now the question arises sir, who are the final users, कौन इनको यूज करेगा? देखिए फाइनल गुड्स को यूज करने वाले को हम कहेंगे फाइनल यूजर्स। फाइनल यूजर दो हैं, एक तो कंज्यूमर्स यानी हम, और दूसरा है प्रोड्यूसर यानी उत्पादक, ठीक है, यानी मैन्युफैक्चरर या फर्म्स। दो बंदे यूज करते हैं, तो कंज्यूमर यानी हम और दूसरा प्रोड्यूसर, ठीक है, ये दोनों फाइनल गुड्स को यूज करते हैं। Accordingly final goods are often classified as final consumer goods और फाइनल प्रोड्यूसर गुड्स। तो एक बात क्लियर हो जानी चाहिए, फाइनल गुड्स को यूज करने वाले दो हो गए, एक तो कंज्यूमर और एक प्रोड्यूसर। तो हम कह सकते हैं कंज्यूमर गुड्स की तो फाइनल कंज्यूमर गुड्स कहलाएगी, प्रोड्यूसर यूज करेगा तो प्रोड्यूसर फाइनल गुड्स कहलाएगी। कंज्यूमर गुड्स क्या होती हैं? Final consumer goods are finally purchase by the consumer, इन्हें कंज्यूमर परचेज करते हैं for the satisfaction of their want. ये लाइन जबरदस्त कह के चल रहा है, for the satisfaction of their wants, यानी अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए खरीदते हैं, ये अपनी नीड को सेटिस्फाई करने के लिए खरीदते हैं कंज्यूमर। जैसे कि हमने शूज खरीद लिया, हमने चेयर खरीद ली, हमने कार खरीद ली, हमने बाइक खरीद ली, ठीक है, यानी अपनी नीड को सेटिस्फाई करने के लिए हमको goods goods and service purchase करते हैं, तो हम कहते हैं उसे कंज्यूमर गुड या कंजम्पशन गुड्स।
यानी फाइनल है। Final producer goods are finally purchase by the producer, इन्हें प्रोड्यूसर परचेज करते हैं, जनरली यूज करते हैं as a fixed assets in the process of production, ठीक है। और इन्हें जनरली वर्ड बता के चल रहा है, वैसे हमेशा तो, लेकिन हाँ ज्यादातर फिक्स्ड एसेट्स की तरह प्रोसेस ऑफ प्रोडक्शन यूज करते हैं, उसे हम कहते हैं प्रोड्यूसर गुड्स। जैसे कि एग्जांपल, जैसे किसान ट्रैक्टर यूज कर रहा है खेत के अंदर, तो किसान एक उत्पादक कहलाएगा, तो ट्रैक्टर वो बन चुका है, उसको यूज करना है, तो जो ट्रैक्टर है वो फाइनल प्रोड्यूसर गुड्स कहलाएगी। लेकिन हम अपने घर के लिए मान जूते लेके आ रहे हैं, ठीक है, या मान लीजिए जैसे कि हमने कोई फर्नीचर खरीद लिया या हमने कोई कार खरीद ली है, तो ये हमारी कहलाएगी फाइनल कंज्यूमर गुड्स, ठीक है। तो दोनों में देखिए फोकस जोन भी यही कह के चल रहा है। Final consumer goods are the goods which are ready for use by their final user, यानी रेडी टू यूज होती हैं फाइनल यूजर के द्वारा, और कंज्यूमर इनके फाइनल यूजर होते हैं। Example bread and butter as used by the consumer. ये तो अनगिनत बताया था उसने शुरू में कह दिया था countless number of goods and services, मतलब ये तो दो तीन एग्जाम्पल के माध्यम से समझा रहा है, बहुत सारे लिख सकते हो यहाँ पर, ठीक है। फाइनल प्रोड्यूसर गुड्स क्या होती है, ये भी रेडी टू यूज होती है, फाइनल यूजर के द्वारा इन्हें प्रोड्यूसर यूज करता है, जैसे ट्रैक्टर है और harvester as use by the farmer, ठीक है। किसान खेत के अंदर ट्रैक्टर यूज करेगा और हार्वेस्टर यूज करेगा, फॉर मोर प्रोडक्शन के लिए यूज करता है बेटा, फॉर मोर प्रोडक्शन, और in the process of production use करेगा, यानी गेहूँ का, गेहूँ की बिजाई करेगा, यानी गेहूँ के उत्पादन में लाभदायक रहेगा, यानी ये फाइनल गुड्स यानी एक काम करेगा, तो इसलिए हम इसको कहेंगे हम फाइनल प्रोड्यूसर गुड्स। क्लियर हो गया होगा बेटा, I hope. <clears throat> अच्छा, इन पे खर्च करने, यदि हम फाइनल गुड्स को खर-, फाइनल गुड्स को खरीदते हैं तो उसे हम कहते हैं फाइनल एक्सपेंडिचर, ठीक है, क्योंकि हम खरीद रहे हैं, हम बेच थोड़ी रहे हैं, खरीदने की बात कर रहे हैं, ठीक है। जब हम फाइनल गुड्स को खरीदते हैं तो उस पर खर्चा होता है, उसे हम कहते हैं फाइनल एक्सपेंडिचर। अब फाइनल गुड्स की दो तरह के होते हैं, तो फाइनल कंज्यूमर गुड्स और फाइनल प्रोड्यूसर गुड्स। तो ऐसे ही खर्चा भी दो तरह का होता है, फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर और फाइनल प्रोड्यूसर एक्सपेंडिचर बेटा, या कंजम्पशन इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर। यही कह रहे हैं expenditure on final consumer goods by the household is called consumption expenditure. देखिए हाउस होल्ड यानी हम हैं, ठीक है ना, यानी हम अपने घरों में कोई भी गुड सर्विस परचेज करते हैं तो हमारा खर्चा कंजम्पशन एक्सपेंडिचर कहलाता है, और यदि प्रोड्यूसर खरीदता है तो उसे हम कहेंगे इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर। तो क्लियर हो जाना चाहिए, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर प्लस में investment equal equal to expenditure on final goods, ठीक है। तो एक्सपेंडिचर ऑन फाइनल गुड्स क्या होता है, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर प्लस में इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर। अच्छा, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर को हम सी से डिनोट करते हैं और इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर को हम आई से डिनोट करते हैं, तो C plus I is equal to total final expenditure. तो इस तरह से बेटा ये छोटी सी कॉन्सेप्ट थी, मुझे पता है आपको अच्छे समझ में आया होगा। कल बेटा हम एक नए टॉपिक पे शुरुआत करेंगे। I hope आपको अच्छे समझ में आया होगा। यदि कोई डाउट है तो please contact me. Thank you so much.